Hello friends, welcome to Target RBI YouTube channel. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और कुछ ही दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि SBI CBO का नोटिफिकेशन आने वाला है। उसमें मुझे वैकेंसीज एक्सपेक्टेड ज़्यादा थी, लेकिन इस बार थोड़ी कम वैकेंसी आई है। लेकिन यहाँ पर सबसे मेन जो चेंज हुआ है वो चेंज हुआ है कि इसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है as compare to last year वो चेंज हुआ है और काफ़ी सारी चेंजेस यहाँ पर हुए हैं। तो हम धीरे धीरे इस वीडियो में देखते हैं। तो ये जो वैकेंसीज है ऑल इंडिया बेसिस के लेवल के लिए नहीं है, ये सर्कल बेस है। आपको पता है SBI का टोटल 14 के आसपास सर्कल में पूरे उन्होंने उनका एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर डिवाइड किया है। तो ये कुछ स्पेसिफिक सर्कल के लिए ही वैकेंसी आई है और यहाँ पर ये ज़रूरी है कि आपको वो लैंग्वेज आना चाहिए। जैसे आपको गुजरात में अप्लाई करना है तो आपको गुजराती आनी चाहिए और यहाँ पे सबसे ज़्यादा वैकेंसीज गुजरात में ही है। तो जो गुजरात के स्टूडेंट हैं उनको काफ़ी अच्छा यहाँ पर बेनिफिट होगा। तो बेंगलुरु में देखिए कन्नड़ा चाहिए, भोपाल के लिए हिंदी, चेन्नई के लिए तमिल, जयपुर में हिंदी चलेगा। उसके बाद ये बैकलॉग वैकेंसीज है तो यहाँ पे भी भर सकते हैं आप अलग अलग कैटेगरी वाइज। तो टोटल ये जो है 1100 रेगुलर और 126 ये बैकलॉग वाली, तो ये 1226 टोटल वैकेंसीज है। आप इसको आपके कैटेगरी के हिसाब से आप देख सकते हो। अभी यहाँ पर हम देखते हैं कि आपको जो एक्सपीरियंस है वो कितना चाहिए, वो है मिनिमम टू इयर्स का यहाँ पर एक्सपीरियंस चाहिए। एज एन आपको शेड्यूल कमर्शियल बैंक चलेगा यहाँ पर और एनी रीजनल रूरल बैंक भी चलेगा as listed in the second schedule of the Reserve Bank of India. यानी कि कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक, इसमें पब्लिक सेक्टर बैंक भी आता है, प्राइवेट सेक्टर बैंक भी आता है, सारा यहाँ पर बैंक्स के ऑफिसर जो है वो एलिजिबल है। आप ये पॉइंट थोड़ा अच्छी तरीके से देख लीजिए। कब तक आपको एक्सपीरियंस कैलकुलेट करना है वो भी यहाँ पर उन्होंने दिया हुआ है। ये लोकल लैंग्वेज वाला हमने तो पहले ही कवर किया है, तो लोकल लैंग्वेज वाला आना बहुत ज़रूरी है। एंड यहाँ पर ये पॉइंट बहुत ज़रूरी है, यहाँ पर आपका जो सिबिल स्कोर है उसके बारे में भी यहाँ पे जानकारी दी है, तो आपको ये यहाँ पर अच्छी तरीके से पढ़ के देखना पड़ेगा। एवरी टाइम SBI के नोटिफिकेशन में सिबिल के बारे में लिखा ही होता है, जिनका सिबिल बहुत ख़राब होता है उनको आगे ज्वाइनिंग में प्रॉब्लम होता है, तो आप ये अच्छी तरीके से यहाँ पर पढ़ लीजिए। अभी यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका जो सिलेक्शन होगा वो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे उन्होंने काफ़ी ड्रास्टिक चेंज किया है। यहाँ पर इंग्लिश सेक्शन है, यहाँ पर बैंकिंग नॉलेज अलग से पूछा है एंड जनरल अवेयरनेस इकोनॉमी अलग से पूछा है। यानी कि हम इनडायरेक्टली कह सकते हैं कि जीके को जनरल अवेयरनेस जो है उसको टोटल ये 70 मार्क्स है, कंप्यूटर एप्टीट्यूड है। यहाँ पर आप देखिए क्वांट यहाँ पे नहीं है, यहाँ पर रीजनिंग भी नहीं है। तो ये हो गया ऑब्जेक्टिव टेस्ट। उसके बाद डिस्क्रिप्टिव टेस्ट भी यहाँ पर, जहाँ पर 50 मार्क्स रहेगा। और ये सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जनरली बैंकिंग एग्जाम में निगेटिव मार्क्स रहते हैं, लेकिन यहाँ पर there is no penalty for wrong answers mark in the objective test, यहाँ पर ऐसे उन्होंने लिखा है। तो ये बात जानना बहुत ज़रूरी है, आपको सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ पर अटेम्प्ट करने हैं।
तो अभी देखते हैं यहाँ पर जो इंटरव्यू है उसको 50 मार्क्स है एंड जो फाइनल आपका सिलेक्शन होगा वो होगा ऑनलाइन टेस्ट जो होगा उसको 75% वेटेज मिलेगा एंड इंटरव्यू जो है उसको 25 वेटेज यहाँ पर मिलने वाला है। यहाँ पर एक ये भी थोड़ा चेंज है, यहाँ पर पहले उन्होंने ऐसे लिखा था कि आपको जितने साल का एक्सपीरियंस है उतने आपको इंक्रीमेंट्स मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर लिखा है however maximum advance increments has been capped at two irrespective of the duration of the experience gain in previous emolument या एम्प्लॉयमेंट सॉरी। तो इसका मतलब है कि आप लास्ट टाइम उन्होंने ऐसे कहा था अगर छः साल का एक्सपीरियंस है तो छः इंक्रीमेंट मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको बस दो ही मैक्सिमम इंक्रीमेंट मिलने वाले हैं। और यहाँ पर यह भी एक लिखा हुआ है कि the selected officer will be in general cadre will be govern by the promotion policy applicable to bank general cadre officer, यानी कि स्पेशलाइज भी होते हैं, लेकिन ये जनरल कैटेगरी जनरल ऑफिसर जो है उसके हिसाब से इनका पूरा ये गवर्न होगा। The selected candidates will not be entitled for any inter circle transfer, corporate centre posting, corporate centre establishment posting. तो आपको ये एक अच्छा भी पॉइंट है और एक थोड़ा बुरा भी पॉइंट है, लेकिन आपको एक 12 साल की एक स्टेबिलिटी मिलने वाली है। आप जो सर्कल में आपका सिलेक्शन होगा वहीं पर आपको 12 साल रहना है, या आप एस एम जी एस के स्केल फोर यानी कि चीफ मैनेजर तक आप वही पोस्ट पे रहोगे। तो एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है और मैं ये जो टोटल ये वैकेंसी है उसके बारे में डिटेल आप नोटिफिकेशन में देख लीजिए। मैंने नीचे मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहाँ पर मैंने ये नोटिफिकेशन डाला हुआ है, आप एक बार उसको पढ़ लीजिए। और मैंने एक नीचे गूगल फॉर्म भी अटैच किया हुआ है, और जो ऑफिसर जो बैंक पे काम कर रही है, जो स्टूडेंट है जो इसके लिए एलिजिबल है, अगर उनको कोई इसके बारे में कोचिंग चाहिए, गाइडेंस चाहिए, तो हमने नीचे एक गूगल फॉर्म दिया है, आप वो भर सकते हैं, तो हम आपको रिप्लाई करेंगे। So thanks for watching this video and all the best for your examination and your studies.